एक और वीडियो लेके आया है रुबिक्स क्यूब के ओपर हम लोग इस वीडियो में उन सारे वीडियो को एक्सपोस करेगे जो फेक होती है और जिनने देखे आपका टाइम वेश होता है अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए होएं मैं आपको यह बता दो कि हम लोग कौन सी वीडियो को एक्सपोस करने वाले है हम उन सारी वीडियो को एक्सपोस करेगे जिनके टाइटल पे लिखा होता है जो अगर आप बीगनर है या अगर आपको सी फॉप मेतट अच्छे से आता है तब भी 5 सेकेंड या 10 सेकेंड में सॉल्व नहीं होते तो वो लोग क्या करते है जो उनके 5 सेकेंड या 10 सेकेंड में सॉल्व हो जाते है कुछ वीडियो में वो बता भी रखा है और कुछ वीडियो वो छुपाते है तो वो ही आज हम लोग शुपी हुई चीज आपको बताएगे तो वीडियो को पूरा एंट तक जरूर देखेगा पहला अल्गोरिधम है L' U' L U मागर यह अल्गोरिधम बताने से पहले मैं आपको एक बार फिर से सारे नोटेशन बता देता हूँ कि अगर कोई नया हूँ हमारे चैनल पे तो उसे भी नोटेशन की जो L' U' जो हम लोग यह शॉर्ट वर्ड में बोलते हैं वो उसे समझा जाए तो मैं बता देता हूँ देखिए पहले होता है R R मतलब हमारे राइट साइड वाला जब R बोलते हैं तो हम लोग R को एक उपर के तरफ कर देते हैं जो राइट साइड वाला है को उसे उपर के तरफ मूब कर देते हैं और यही पे अगर हम लोग R' बोलते हैं तो हम लोग इसे उल्टा गुमाज देते हैं अब वैसे ही L होता है L मतलब Left अब हमने देखा कि R में हम लोग जब R बोला तो हम लोग उपर लेगे गए मगर लेफ्ट में जब हम लोग L प्राइम बोलते है तो उपर लेगे जाते है और जब L बोलते है तो नीचे के तरफ लेगे जाते है यह आप लोग को समझागी होगा कि opposite में opposite opposite होता है जैसे हमने R किया तो यहाँ पे उपर गया और यहाँ पे R प्राइम गया तो यहाँ पे उपर गया हाँ तो दोनों को उपर में एक में प्राइम आ गया और एक में बिना प्राइम किया अब आते हैं हम लोग U U मतलब अब पे है जब हम लोग U करेगे तो हम लोग एजासे ये करेगे और यह हमारा right से left के तरफ गूम जाएगा तो यह हो जाएगा हमारा U और इस ही का उबुजट हो जाएगा हमारा U प्राइम अब वैसे ही जैसे हमने right और left में देखाता है वैसे ही उपर और नीचे में भी होता है आपका मैंने बता दिया U यह होता है और U अब यू जब हम लोग right लेफ्ट के तरफ गूमा रहे है तो यह हो गए up और down का अब आ जाते हैं front और back का जो हम लोग front बोलते हैं जो हमारे सामने वाला त rash होता है जैसे टाप जाते हैं जासे हमने बागीласт में देखा यह भी opha दये है सब्सक्राइब है मलंने असे जबशान के दरफ झाल झाल आएहां थिंच्याल सकता है अब हम लोग algorithm देखते हैं, हमारा पहले algorithm है R U, तो हम लोग इसमें करेगी क्या, हम लोग पहले R करेगे, अगर आपको algorithm याद नहीं है, आप लोग फिर से वीडियो श्राट भी कर सकते हैं, उसमें कोई problem नहीं है, तो R U, तो आईए जब हम लोग करते जाएगे, तो हमारा Rubik's cube एक बार फिर से पूरा का बूरा बन जाएगा, अब जब वो लोग वीडियो दिखाते हैं, तो वो लोग स्ट्राटिंग से ही, एक solve Rubik's cube लेते हैं, जब solve Rubik's cube लेगे, तो एक तरीके से वो पहले move करते हैं, और बाद में उसी का opposite move कर देते हैं, जैसे मैंने R किया, अब य जो भी algorithms बताऊंगा, उन सब में उन्होंने ये किया है, और उन्होंने कैसे किया है, मैं ये भी बताऊंगा, जैसे उन्होंने R किया, यू किया, फिर R किया, यू किया, ये करीब एप्रॉक्ष 220 टेम्स जब आप करेंगे, तो आपका इस पूरा Rubik's cube पूरा बन भी जाएग फिर से, तो उसकी problem मत लीजेगा, तो जब हमने ये किया, तो वो आपको देख रहे हैं कि उपर का थोड़ा खराब है, ये कराब है, ये कराब है, मगर जब आप वो लोग थोड़ा पाट शुपाय रखते हैं, आप देखिए, ये जो चार पीस है, ये कभी नहीं हिलने, फि तो इपर यहां पे नीचे यलो होता, तो नीचे यलो में भी ये पीस कभी नहीं हिलेगें, और अगर आप टॉप में देख रहे होगे, तो अगर आप ये कही भी वीडियो देखें, तो इस वीडियो को इग्नोर करें, जैसे अब ये हमने algorithm दिखा R और You, वैसे इसको opposite algorithm होता है R' और U' इसमें हम लोग क्या करेगे जैसे हमने R यहाँ पर उपर किया था R' U' R' U' यह भी जब आप लोग approximately 220 times करेगे यह भी हमारा रुबिक्स को पूरा का पूरा बन जाएगा यह आप algorithm थोड़ा याद रखिए यह आपको फाइदा भी दे सकते है कि अगर आप यह जल्द जल्दी करते रहे तो आपकी जो finger की speed है वो अच्छी हो जाएगी और जो आप लोग रुबिक्स को पूर्फ करेगे तो वो बहुत help करेगी इसलिए आप यह algorithms चाहे तो याद भी रख सकते है यह मैं comment section में मरलब जो description है उसमें भी डाल दूँगा इसमें भी जैसे आप देख रहे है यह 4 पीज नहीं हिल रहे फिर यह हमारा rectangle नहीं हिल रहा हमारे पीछे का color blue नहीं हिल रहा और नीचे वाले rectangle नहीं हिल रहा तो वो ही यहाँ पर सारे यूट्यूबर्स जिते भी लोग इन पर वीडियो मनाते है वो यह सारे पार्ट तो दिखाते ही दिखाते ही नहीं वो ऐसी बस घुमा के आपको बोल देते है कि आप यह करते रहे हैं हाँ तो आपका रुबिस्क्यू बन जाएगा जो कभी नहीं बनता इसलिए इन सारे वीडियो को इग्नोर करना ही सबसे बैतर होगा तो अब बढ़ते हैं हमारे ठर्ड अल्गोरिदम पे ठर्ड अल्गोरिदम है L और U इसमें हम लोग U हमेशे ले रहे हैं इससे पहले हमने राइट में लिया था अब लेट में ले रहे हैं L हमने देखा था हम लोग नीचे के दर्फ करेगे और U वह ही है यह भी करीब जो जैसे R U, R' U' L U और L' U' यह सारे करीब अप्रोक्स 220 टाइम जो आप इनने रोटेट करेगे तो यह पूरो हो जाएगे इन समें यह ही है जो मैंने आपको पहले और दुसे वीडियो में दिखाया था कि हमारे कॉर्नर्स के चार पीस हमारे राइट साइट के या लेट साइट के एक रेक्टेंगिल नीचे का एक रेक्टेंगिल और हमारे opposite साइट का एक स्कॉाइर पीस मतलब ऐसे एक square piece ये बच्चे रहता है जो YouTubers छुपाते हैं इसलिए मगर आप यह जरूर याद रखेगा जिसे कि आपकी fingertips अच्छी हो मैं आपको 4 algorithm बता चुका हूँ आप मैं आपको 4 algorithm और बताऊंगा तो बागी के 4 में से पहला algorithm है हमारा L' U' इसमें होगा गया L' U' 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 तो आप देख रहे हैं कि मैंने Solve Rubik Scoop से श्राट कियाता है और मेरा वापस Solve Rubik Scoop बन चुका है तो इसमें भी यही है जातर जिते भी होते हैं वो सब लोग यही चुपाते हैं यह पूरा इत्ता पार्ट वो लोग कभी नहीं दिखाते हैं बस यह आपको दिखा देते हैं यहाँ पे हमने दो अल्गोरिजम यूज़ किया है मतलब दो अलग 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 चीज़ यूज़ किया है जो है L' U' L और U मतलब L' B है L' B है फिर U' B है और U' B है फिर L' U जो आप लोगे छे बार मूफ करेगे तो आपका फिर से रुबिक्सी वो पूरा बना हूँ मिलेगा अब वेसे ही एक दुसरा अलगोरिजम है L' U' L' U' अब इसमें क्या है हमने जैसे पहले वाला अलगोरिजम में किया L' U' L' U मतलब L' U अब इसमें हम लोग वोई उल्टा कर देगे L, U, L' और U' हमें बस ये भी हम लोग ये भी एक स्कॉर्ड है हम लोग जब स्कॉर्ड को चार बार गुमाएगे तो हमारा पूरा रुबिक्स्तियो पूरा मिलेगा अब वैसे ही हमने यहापे L में देखा अब हम लोग जबेगे R में R में क्या होगा R में R, U, R' U' ये भी स्कॉर्ड है अब यहापे मैं आपको स्कॉर्ड का बता रहा हूँ जो आप लोग R, U R' U' ये स्कॉर्ड छे बार करेगे तो आपका ये पूरा रुबिक्स्योप हो जाएगा और इसी का उपोजिट हम लोग ले लेगे जैसे हमने लेफ्ट वाले मिलिया था कि R' U' R U तो वैसे ही जब आप लोग इसे R' U' R U को भी ये स्कॉर्ड को हम लोग 6 बार पार्ट करेगे तो ये भी हमारा पूरा हो जाएगा तो आज की वीडियो में इतना ही और अगर आपको ये सारे algorithm चाहिए तो ये description में भी है तो आप description को ज़रूर देखेगा और comment section में ज़रूर comment करेगा हमारी वीडियो को like करेगा और हमारे channel को subscribe करेगा Thank you